नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका law planet में। Constitution की सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए आज हम Article 10 को अच्छी तरह जानने की कोशिश करेंगे। Article 10 भी Constitution के दूसरे पार्ट का ही हिस्सा है और यह आर्टिकल हमें बताता है अगर किसी व्यक्ति के पास ऑलरेडी indian citizenship है तो आखिर उस व्यक्ति के पास कब तक indian citizenship रह सकती है। इस चीज़ को हम एक एग्जाम्पल और केस के साथ अच्छी तरह समझने की कोशिश करेंगे, तो इसलिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। Article 10 में बताया गया है कि कोई भी व्यक्ति जो ऑलरेडी इंडियन सिटीजन है वो लगातार इंडिया का सिटीजन रहेगा उन citizenship लॉज के अंडर जो Parliament ने बनाए हैं। इसका मतलब ये हुआ कि यदि Parliament चाहे तो किसी व्यक्ति की indian citizenship को छीन भी सकती है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि गवर्नमेंट डायरेक्टली अपनी मर्जी से किसी की भी indian citizenship छीन लेगी। इसके लिए आपको पता ही होगा कि citizenship से कंसर्न लॉ में अमेंडमेंट्स यानी चेंजेस करना पड़ेगा और उसके लिए Parliament में मेजॉरिटी ऑफ एमपीज के कॉन्सेंसस की ज़रूरत पड़ेगी। यह Article Constitution के यूनिटरी बायस का एक अच्छा उदाहरण है। एग्जाम्पल के लिए हम एक केस को देखते हैं, Ibrahim Wazir versus state of Bombay. इस केस में एक एक्ट की कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी पर सुप्रीम कोर्ट को अपना डिसीजन देना था, जिसका नाम था influx from Pakistan control act 1949। इस एक्ट के प्रोविजंस के मुताबिक कोई भी पर्सन, चाहे उसके पास पाकिस्तान का डोमिसाइल हो या भले ही इंडिया का ही डोमिसाइल क्यों ना हो, वो पर्सन पाकिस्तान से इंडिया में बिना परमिट के एंटर नहीं कर सकता और यदि कोई ऐसा करता है तो उसे एक्ट के प्रोविजंस के हिसाब से इस ऑफेंस के लिए पनिश भी किया जाएगा। इस एक्ट के सेक्शन 7 के हिसाब से सेंट्रल गवर्नमेंट के पास ये पावर थी कि वो किसी भी पर्सन को इंडिया से बाहर निकलवा सकती थी जिसने बिना परमिट के पाकिस्तान से इंडिया में एंट्री की है या गवर्नमेंट को केवल किसी व्यक्ति पर ऐसा करने का शक है। सुप्रीम कोर्ट ने एक्ट के सेक्शन 7 को अल्ट्रा वायर्स बताया, यानी सेक्शन 7 में जो पावर्स Parliament को मिली हुई थी वो उसकी सीमा से बाहर थी और इसका कारण देते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये सेक्शन 7 citizenship के राइट्स जो Constitution के Part 2 में दिए हुए हैं उनको ख़त्म करता है। कोर्ट ने कहा कि Parliament citizenship के राइट्स केवल Article 11 की मदद से ही छीन सकती है। इसका मतलब कोई भी citizenship का लॉ यदि Article 11 के मुताबिक नहीं बना तो वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल होगा, यानी उससे citizenship के राइट्स को ख़त्म नहीं किया जा सकता।
Article 11 को हम अगली वीडियो में समझेंगे। उसके लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि जब भी वो नई वीडियो आए आपको तुरंत पता चल जाए। तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय।